मिघाले में अगले साल मार्च में विधान सबाच चुनाफ होने हैं लेकिन उसे पहले ही राजे में चुनावी हलचल शिरू हो गई हैं चुनाफ से पहले ही मिघाले में बेज़ेपी मजबूत स्थती में आ गई हैं दरसल भारती जंता पार्टी ने मिघाले के चार विधाको को अपनी पार्टी में शामिल करा लिया है जिसमें से एक DMC का विधायक भी शामिल है चार विधायक जो BJP में शामिल हुए हैं उनमें से एक निर्दलिय, दो NPP और एक DMC का विधायक है चारू ने दिली में असम के मुख्यमंतरे हिमंत बिस्व सर्मा और संबित पात्रा की बीजेपी की सदस्ता ग्रहन की हैं असम के मुख्यमंतरे हिमंत बिस्व सर्मा ने DMC विधायक, हिमाले, संपलियायक, NPP के विधायक, बैनिक्ट, मराका और फेरलिन संगमा और निर्दलिय विधायक, समुईल संगमा को BJP की सदस्ता ग्रहन करवाई हैं इस मौके पर BJP प्र चौका दिन बहुत ही इंपोरान हैं चार चार मौजूदा बिधायक in Meghalaya Assembly, they have joined BJP today and I think this is a very new beginning. वारे वी दूजिता मेरी विवार अग्यूनि उने बड़ी जून ऑट सेनी जूनुए इसन अज्वने व्यूं करती टो जून टोग जान गान पर्ट्या जून पर्टी तोगय कर दोग्रों आप्टी यर्चल प्रई अप।थित नारेंडरो मोदी कि लिवार्नीं। आपको बता दे, TMC विधायक हिमाले नहाली में पार्टी से स्तीफा दिया था ऐसे में उनके BJP में जाने से ममतब नर्ची को बड़ा जटका लगा है BJP ने त्रणमुल कॉंग्रेस के एक विधायक को तोड़कर TMC को ऐसे वक्त में जटका दिया है जब खुद पशे मंगाल के मुख्यमंतरी ममता बेनर जी मिशन में घाले की शिरुआत कर चुगी है TMC सुप्रीमो ममता बेनर जी ने मंगलवार को मिखाले में चुनावी बिगुर्फ होंका और महिला सशक्ती करण युवाओं की बहतरी और राज्य की संस्कृति के संरक्षन के नाम पर वोट भी मांगा पशे मंगाल की मुख्यमंतरी ममता बेनर जी ने कहा था कि उनकी पार्टी ये सुनिश्चित करने के लिए मिखाले की लोगों की मदद करना चाहती है कि इस राज्य में धर्ती पुत्रों का शासन हो गौर्ड अलवे की मिखाले में अगले साल की शिरुआत में विधानसबा चुनाव होनी है मिखाले विधानसबा का कारेकाल 15 मार्च 2023 को खत्म होने वाला है ऐसे में मार्च से पहले ही यहां विधानसबा चुनाव करवाए जाएंगे आपको बता दे पिछले विधान सबाद चुनाव फरवरी 2018 में होए थे चुनाव के बाद National People's Party के नित्रत में एकट बंधा ने राज्य सरकार बनाई थी जिसमें Conrad Sangma मुख्यमत्री बने इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अबडेट्स के लिए आप बने रहें One India हिंदी के साथ